आप सभी लोग जानते हैं कि आपका सिविल सर्विस एग्जाम में तीन स्टेज होते हैं, तीन चरण होते हैं। एक आप देखते हैं कि प्रारंभिक परीक्षा होती है, यानी कि प्रीलिम्स होता है। फिर आप देखते हैं कि आपकी मुख्य परीक्षा होती है, जिसे आप लोग मेंस कह देते हैं, लिखित परीक्षा कह देते हैं। फिर आप देखते हैं कि आपका इंटरव्यू होता है। और इसी में अगर हम लोग मुख्य परीक्षा में चलें और इसमें optional की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि एक सब्जेक्ट आपको optional का चुनना पड़ता है। कोई इतिहास चुन लेता है, कोई भूगोल चुन लेता है, कोई राजनीति विज्ञान एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध चुनता है। तो आज हम लोग राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध जो optional सब्जेक्ट है, इसका syllabus क्या रहेगा उस पर हम लोग बात कर लेते हैं। और देखिए, आप सभी को बता दूं कि जब आप लोग एक सब्जेक्ट चुनेंगे ना optional का, तो इसमें दो पेपर होंगे आपके, पेपर एक और पेपर दो, और ये दोनों पेपर मेरिट रैंकिंग के हैं, ये भी याद रखिएगा। और पहले पेपर के लिए भी आपके पास तीन घंटे का समय रहेगा, 250 अंक रहेंगे। दूसरे पेपर के लिए भी तीन घंटे का समय रहेगा और 250 अंक रहेंगे। तो जो optional होता है ना, ये 500 नंबर का रहता है और काफ़ी महत्वपूर्ण भी हो जाता है, ये आपके सिलेक्शन में काफ़ी बड़ा योगदान भी देता है। तो हम लोग सबसे पहले प्रश्न पत्र एक के लिए जो syllabus है optional का, उसे देख लेते हैं। तो optional का जो पहला पेपर होगा उसमें क्या-क्या पूछा जाएगा? राजनीतिक सिद्धांत एवं भारतीय राजनीति। इसमें राजनीतिक सिद्धांत, अर्थ एवं उपागम, राज्य के सिद्धांत, इसमें आप देखिए उदारवादी, नवउदारवादी, मार्क्सवादी, बहुवादी, पश्चिम उपनिवेशी और नारी अधिकारवादी, इन सब के बारे में आपको पढ़ना होगा। फिर आप लोग न्याय के बारे में पढ़ेंगे। रॉल के न्याय के सिद्धांत के विशेष संदर्भ में न्याय के सापत्यय, संप्रत्यय एवं इसके समुदायवादी समालोचक के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप लोग समानता के बारे में पढ़ेंगे। इसमें सामाजिक हो गया, राजनीतिक हो गया एवं आर्थिक समानता एवं स्वतंत्रता के बीच संबंध, सकारात्मक कार्यों के बारे में पढ़ेंगे। अधिकारों के बारे में पढ़ेंगे, अर्थ एवं सिद्धांत, विभिन्न प्रकार के अधिकार, मानवाधिकार की संकल्पना, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। लोक लोकतंत्र के बारे में पढ़ेंगे, क्लासिकी और एवं समकालीन सिद्धांत, लोकतंत्र, लोकतंत्र के विभिन्न मॉडल, प्रतिनिधिक, सहभागी, विमर्शी, ये सब आप लोग पढ़ेंगे। शक्ति, प्राधान्य विचारधारा और वैधता की संकल्पना पढ़ेंगे आप लोग। राजनीतिक विचारधाराएं, उदारवाद, समाजवाद, मार्क्सवाद, फांसीवाद, गांधीवाद एवं नारी अधिकारवाद, इन सब के बारे में पढ़ना है आपको।
फिर आप लोग भारतीय राजनीतिक चिंतन पढ़ेंगे, इसमें धर्मशास्त्र हो गया, अर्थशास्त्र एवं बौद्ध परंपराएं, sir Syed Ahmad Khan, Shri Aurobindo, M K Gandhi, B R Ambedkar, M N Roy, इनसे सबके बारे में पढ़ना होगा। पश्चात राजनीतिक चिंतन, प्लेटो हो गया, अरस्तु हो गया, मैकियावेली हो गया, हॉब्स हो गया, Locke, John S Mill, Marx हो गया, ग्राम्स्की हो गया, हन्ना अरेंट हो गया, इन सब के बारे में पढ़ना होगा। फिर आप लोग भारतीय शासन एवं राजनीति के बारे में पढ़ेंगे, इसमें क्या क्या पढ़ेंगे, क्या क्या कवर करेंगे आप? तो भारतीय राष्ट्रवाद, इसमें आप देखिए भारत के स्वाधीनता संग्राम की राजनीतिक कार्यनीतियां, संविधानवाद से जन सत्याग्रह, असहयोग, सविनय अवज्ञा एवं भारत छोड़ो, उग्रवादी एवं क्रांतिकारी आंदोलन, किसान एवं कामगार आंदोलन के बारे में पढ़ना है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के परिप्रेक्ष्य उदारवादी, समाजवादी एवं मार्क्सवादी, उग्र मानवतावादी एवं दलित के बारे में पढ़ना है। भारत के संविधान का निर्माण ब्रिटिश शासन का रिक्त विभिन्न सामाजिक एवं राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में आप लोग पढ़ेंगे। फिर आप देखेंगे भारत के संविधान, भारत के संविधान की प्रमुख विशेषताएं, प्रस्तावना, मौलिक अधिकार तथा कर्तव्य, नीति निर्देशक सिद्धांत, संसदीय प्रणाली एवं संशोधन प्रक्रिया, न्यायिक पुनर्विलो विलो एवं मूल संरचना सिद्धांत के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप लोग देखिए इसमें संघ सरकार के प्रधान अंग, कार्यपालिका, विधायिका एवं सर्वोच्च न्यायालय की विचार विचारित भूमिका एवं वास्तविक कार्यप्रणाली के बारे में पढ़ेंगे। राज्य सरकार के प्रधान अंग, कार्यपालिका, विधायिका, उच्च न्याय न्यायालयों की विचारिक भूमिका एवं वास्तविक कार्यप्रणाली के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप लोग आधारिक लोकतंत्र, इसमें आप देखिए पंचायती राज, नगर शासन, तिहत्तरवा चौहत्तरवें संशोधन का महत्व क्या है, इनके बारे में पढ़ेंगे। आधारिक आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे। नियंत्रक महालेखा परीक्षक हो गया, वित्त आयोग हो गया, संघ लोक सेवा आयोग हो गया, राष्ट्रीय अनुसूचित जातियां जातीय आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजातीय आयोग, राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, इन सभी संस्थाओं के बारे में आपको पढ़ना होगा। फिर आप देखेंगे कि संघ राज्य पद्धति, इसमें आप देखिए संवैधानिक उपबंध, संवैधानिक उपबंध केंद्र राज्य संबंध का बदलता स्वरूप और एकीकरणवादी प्रवृत्तियां, क्षेत्रीय आकांक्षाएं, अंतर्राज्य विवाद। फिर आप लोग योजना एवं आर्थिक विकास के बारे में पढ़ेंगे, नेहरूवादी, गांधीवादी परिप्रेक्ष्य, योजना की भूमिका, निजी क्षेत्र, हरित क्रांति, भूमि सुधार एवं कृषि संबंध, उदारीकरण, आर्थिक सुधार के बारे में पढ़ेंगे। भारतीय राजनीति में जाति, धर्म, निजातीयता के बारे में पढ़ेंगे आप। और दल प्रणाली, इसमें आप देखें राष्ट्रीय एवं क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के बारे में, दलों के वैचारिक एवं सामाजिक आधार, बहुदलीय राजनीति के स्वरूप, दबाव समूह, निर्वाचक आचार आचरण की प्रवृत्तियां, विधायकों के बदलते सामाजिक आर्थिक स्वरूप, सामाजिक आंदोलन, आप देखिए नागरिक स्वतंत्रता एवं मानवाधिकार आंदोलन, महिला आंदोलन, पर्यावरण आंदोलन, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो जो आप लोग राजनीति विज्ञान एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध में पहला पेपर देखेंगे ना optional में, तो इतना आप लोगों को syllabus पाठ्यक्रम कवर करना होगा। फिर आप देखते हैं कि राजनीति विज्ञान एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध में दूसरा पेपर होगा आपका optional का, उसी का। तो इसमें आप लोग क्या पढ़ेंगे दूसरे प्रश्न पत्र के लिए, ये भी आपको बता दूं कि 250 अंक का रहेगा, नंबर का रहेगा, 3 घंटे का इसके लिए भी आपके पास समय रहेगा, ये याद रखिएगा। तो तुलनात्मक राजनीति तथा अंतर्राष्ट्रीय संबंध, तुलनात्मक राजनीतिक विशेष विश्लेषण एवं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, तुलनात्मक राजनीति स्वरूप एवं प्रमुख उपागम, राजनीतिक अर्थव्यवस्था एवं राजनीतिक समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, तुलनात्मक प्रक्रिया की सीमाएं देखेंगे। फिर आप लोग क्या करेंगे, तुलनात्मक परिप्रेक्ष्य में राज्य, पूंजीवादी एवं समाजवादी अर्थव्यवस्थाओं में राज्य के बदलते स्वरूप एवं उनकी विशेषताएं तथा उन्नत औद्योगिक एवं विकासशील समाज, राजनीतिक प्रतिनिधान एवं सहभागिता, उन्नत औद्योगिक एवं विकासशील समाजों में राजनीतिक दल, दबाव समूह एवं सामाजिक आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप लोग भूमंडलीकरण, इसमें विकसित एवं विकासशील समाजों से प्राप्त अनुक्रियाएं, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के अध्ययन के उपागम, आदर्शवादी हो गया, यथार्थवादी हो गया, मार्क्सवादी, प्रकारिकवादी एवं प्रणाली सिद्धांत। फिर आप लोग अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में आधारभूत संकल्पनाएं, राष्ट्रीय हित, सुरक्षा एवं शक्ति, शक्ति संतुलन एवं प्रतिरोध पर राष्ट्रीयकर्ता एवं सामूहिक सुरक्षा, विश्व पूंजीवादी अर्थव्यवस्था एवं भूमंडलीकरण। फिर आप देखिए बदलती अंतर्राष्ट्रीय राजनीति व्यवस्था, महाशक्तियों का उदय, कार्यनीतिक एवं वैचारिक द्विध्रुवीयता, सशक्तिकरण की होड़, शस्त्रीकरण एवं शीत युद्ध, नाटकीय खतरा के बारे में पढ़ेंगे। फिर आप लोग अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था का उद्भव, ब्रेटन वुड्स से विश्व व्यापार संगठन तक, समाजवादी अर्थव्यवस्था, पार, पारस्परिक आर्थिक सहायता और परिषद, नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था की तृतीय तृतीय विश्व की मांग, विश्व अर्थव्यवस्था का भूमंडलीकरण पढ़ेंगे। संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशंस, इसमें आप देखेंगे विचारिक भूमिका, विचारित भूमिका एवं वास्तविक लेखा जोखा, विशेषीकृत संयुक्त राष्ट्र अभिकरण लक्ष्य एवं कार्यकरण, संयुक्त राष्ट्र सुधारों की आवश्यकता क्यों है। अब आप देखिए संयुक्त राष्ट्र में सुधार की बात होती रहती है ना, तो वो सब पढ़ना होगा। विश्व राजनीति का क्षेत्रीकरण, ई ई हो गया, आसियान हो गया, एपेक हो गया, सार्क हो गया, नेफ्टा हो गया, नाफ्टा, इनके बारे में पढ़ना होगा। समकालीन वैश्विक सरोकार, लोकतंत्र, मानवाधिकार, पर्यावरण, लिंग न्याय, आतंकवाद, नाभिकीय प्रसार, इन सबको देखना होगा आपको। भारत तथा विश्व, भारत की विदेश नीति पढ़ना है, विदेश नीति के निर्धारक, नीति निर्माण की संस्थाएं, निरंतरता एवं परिवर्तन के बारे में पढ़ेंगे। गुट निरपेक्ष आंदोलन को भारत का योगदान क्या है, विभिन्न चरण, वर्तमान भूमिका देखेंगे। भारत और दक्षिण एशिया के बारे में पढ़ेंगे, क्षेत्रीय सहयोग, सार्क, पिछले निष्पादन एवं भावी प्रत्याशाएं।
और दक्षिण एशिया मुक्त व्यापार क्षेत्र के रूप में पढ़ेंगे आप लोग इसे भी। भारत की पूर्व अभिमुखन नीति के बारे में, क्षेत्रीय सहयोग की बाधाएं, नदी जल विवाद हैं, अवैध सीमा पार उत्प्रवासन हो गया, निजातीय द्वंद्व हो गया, उपलव सीमा विवाद, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। भारत एवं वैश्विक दक्षिण अफ्रीका एवं लातिनी अमेरिका के साथ संबंध, N I E O W T O वार्ताओं के लिए आवश्यक नेतृत्व की भूमिका के बारे में पढ़ेंगे। भारत एवं वैश्विक शक्ति केंद्र, संयुक्त राज्य अमेरिका, यूरोपीय संघ, जापान, चीन, रूस के बारे में पढ़ेंगे। भारत एवं संयुक्त राष्ट्र प्रणाली, संयुक्त राष्ट्र शांति अनुरक्षण में भूमिका, सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता की मांग, ये सब आप देखेंगे। भारत एवं नाभिकीय प्रश्न, बदलते प्रत्यक्षण एवं नीति के बारे में पढ़ेंगे। भारतीय विदेश नीति में हाल के विकास, अफगानिस्तान में हाल के संकट पर भारत की स्थिति, इराक एवं पश्चिम एशिया, यूएस एवं इजराइल के साथ बढ़ते संबंध, नई विश्व व्यवस्था की दृष्टि, ये सब आप देखेंगे। तो आप देखेंगे राजनीति विज्ञान एवं अंतर्राष्ट्रीय संबंध optional के लिए आप लोगों को इतना पाठ्यक्रम कवर करना है, syllabus कवर करना है, ठीक है। और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। आपका कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो ज़रूर आप बताइएगा।